हैं। जैसे कि पैन कार्ड में कोई भी काम करना हो, बिजली का बिल जमा करना हो, वोटर कार्ड बनाना हो, खतौनी निकालनी हो, पेंशन का फॉर्म भरना हो, नौकरी कोई आई है उसका फॉर्म भरना हो, सरकारी योजना का फॉर्म भरना हो, छात्रवृत्ति भरना हो, पासपोर्ट ऑनलाइन करना हो, ड्राइविंग लाइसेंस ऑनलाइन करना हो, इसके अलावा और भी बहुत सारे काम हैं जो कि बिना आईडी के ही हो जाते हैं। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। दोस्तों, आप में से काफ़ी सारे लोग कंप्यूटर सीखने के बाद जन सेवा केंद्र खोलना चाहते हैं, लेकिन उन्हें जानकारी ही नहीं है कि जन सेवा केंद्र कैसे खोलें, जन सेवा केंद्र खोलने में कितना रुपया खर्च होता है, कौन-कौन से सामान की ज़रूरत होती है, इसके अलावा जन सेवा केंद्र की आईडी और पासवर्ड कैसे मिलता है। ऐसे ही और भी सवाल आपके मन में आते होंगे। तो भाई लोग, अगर आप जन सेवा केंद्र खोलना चाहते हैं तो ये वीडियो पूरा ध्यान से देखिएगा। इस वीडियो के अंदर आपको जन सेवा केंद्र खोलने की पूरी जानकारी मिलने वाली है। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, पूरी जानकारी को मैंने स्लाइड बाय स्लाइड तैयार किया है, जो कि इस वीडियो के अंदर मैं आपको पूरा डिटेल में समझाने वाला हूं। इस वीडियो को देखने के बाद आपको जन सेवा केंद्र की पूरी जानकारी हो जाएगी और आप एक जन सेवा केंद्र खोल पाएंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गुलाब और आप देख रहे हैं Gulab Guru computer smart class. Video पसंद आएगा तो LIKE SHARE SUBSCRIBE कर दीजिएगा। देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम लोग बात करेंगे कि अगर आप एक जन सेवा केंद्र खोलना चाहते हैं तो आपके पास कौन-कौन सी चीज़ें होना ज़रूरी है और वो सामान जो है आपको कितने रुपए में मिलेगा ये भी मैं आपको बताऊंगा। इसके बाद जो है हम लोग आईडी और पासवर्ड के भी बारे में बात करेंगे और बहुत सारे काम तो ऐसे हैं कि जो बिना आईडी और पासवर्ड के भी हो जाते हैं, तो इसलिए आपको वीडियो को पूरा ध्यान से देखना है। एक एक चीज़ों के बारे में मैं आपको पूरा डिटेल में समझाने वाला हूँ। देखिए दोस्तों, जन सेवा केंद्र खोलने के लिए सबसे पहले आपके पास एक कंप्यूटर होना चाहिए और अगर आप कंप्यूटर नहीं लेना चाहते हैं तो आपके पास एक लैपटॉप तो ज़रूर होना चाहिए। दोनों में से एक चीज़ आपके पास ज़रूर होनी चाहिए, तभी जो है आप जन सेवा केंद्र पर काम कर पाएंगे। इसके बाद दोस्तों आपके पास जो है एक प्रिंटर होना चाहिए, क्योंकि अगर आपके पास प्रिंटर नहीं रहेगा तो आप डेटा को कैसे प्रिंट करेंगे, कैसे जो है कस्टमर को सर्विस दे पाएंगे। और प्रिंटर भी कुछ ऐसा होना चाहिए जिसमें जो है आप स्कैन भी कर पाएं, यानी कि कोई भी डॉक्यूमेंट को स्कैन भी कर पाएं, साथ में कलर प्रिंट भी कर पाएं और ब्लैक एंड वाइट प्रिंट भी कर पाएं, फोटोकॉपी भी प्रिंट कर पाएं। कुछ ऐसा आपके पास प्रिंटर होना चाहिए। आगे मैं आपको ऐसा ही एक प्रिंटर बताने वाला हूँ और साथ में उसका प्राइस भी बताऊंगा। जितने भी चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ ना, ये आपको कितने रुपए में मिलेंगे ये भी मैं आपको आगे बताने वाला हूँ, इसलिए वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा। प्रिंटर के बाद दोस्तों आपके पास एक लैमिनेशन मशीन होनी चाहिए, जिससे आप जो है अपने कस्टमर के जो भी डॉक्यूमेंट हैं, जैसे आधार कार्ड, पैन कार्ड या फिर मार्कशीट वगैरह, जो भी कस्टमर लैमिनेशन कराने आता है उसको आप लैमिनेट कर पाएँ। तो आपके पास एक लैमिनेशन मशीन भी होना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों, जब आप जन सेवा केंद्र खोलेंगे तो आपके पास एक छोटा सा काउंटर जरूर होना चाहिए जिसपे आप ये सारे सामान को रख करके कस्टमर को सर्विस दे पाएंगे। इसके बाद आपके पास एक इन्वर्टर जरूर होना चाहिए। अगर पैसे नहीं हैं तो आप बाद में भी ले सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास पैसे रहेंगे तो आपको एक इन्वर्टर ले लेना है, क्योंकि आपको पता है कि लाइट का कोई भरोसा नहीं रहता है कि कब कटेगी, और लाइट कटी हुई है और आपका कस्टमर आपके पास आएगा तो अगर आपके पास इन्वर्टर नहीं रहेगा तो आप उसका काम नहीं कर पाएंगे। तो आपको एक इन्वर्टर का भी बजट बना करके चलना है, इतना ध्यान देना है। अगला जो सामान होना चाहिए वो हमारे पास एक फिंगरप्रिंट डिवाइस होना चाहिए, जिससे हम जो है कस्टमर के फिंगरप्रिंट ले पाएं। बहुत सारे काम जनसेवा केंद्र पर ऐसे होते हैं जिनमें जो है हमें कस्टमर के फिंगरप्रिंट भी स्कैन करने पड़ते हैं, तो ये भी आपके पास होना चाहिए। इसके बाद जो है हमारे पास पेपर होना चाहिए जिसपे हम जो है डेटा को प्रिंट करके कस्टमर को दे पाएं, जैसे कि फोटोकॉपी करना हो, कलर प्रिंट करना हो, या फिर जो भी डेटा प्रिंट करवा रहा है कस्टमर उसको प्रिंट करने के लिए हमारे पास जो है पेपर भी होना चाहिए। इसके बाद जो है आपके पास लैमिनेशन पेपर भी होना चाहिए, जो प्लास्टिक वाला पेपर आता है, ये कितने में मिलता है ये भी मैं आपको बताऊंगा। इसके बाद जो है हमें एक छोटा सा जो है बैनर बनवाना होगा अपने दुकान के लिए, कुछ इस तरीके से छोटा सा बनवाएंगे तभी तो कस्टमर जानेगा कि यहाँ पर जन सेवा केंद्र खुला है। ये आपके लिए प्रचार के लिए बहुत जरूरी होता है, तो ये भी कम पैसे में ही बन जाता है। कितने में बनेगा आगे मैं आपको बता दूंगा। ये जो चीज़ें मैंने आपको बताई है ना, ये चीज़ें आपके पास ज़रूर होनी चाहिए अगर आप एक जन सेवा केंद्र खोलना चाहते हैं। तो चलिए अब हम लोग जो है जान लेते हैं कि अगर आप इन सामान को खरीदना चाहते हैं तो आपको जो है टोटल कितना रुपया खर्च करना होगा। देखिए, अगर आप कंप्यूटर खरीदना चाहते हैं जिस पर आप जनसेवा केंद्र के सभी काम आसानी से कर पाएँ तो आपको नया कंप्यूटर खरीदने के लिए कम से कम बीस हज़ार रुपये लगाने होंगे। लेकिन अगर आप जो है पुराना कंप्यूटर खरीदना चाहते हैं तो आपका दस से बारह हज़ार रुपये में ही काम चल जाएगा। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप नया कंप्यूटर लेना चाहते हैं या फिर पुराने से काम चलाएंगे। ठीक यही तरीका जो है आप लैपटॉप में भी कर सकते हैं। अगर आप जो है नया लैपटॉप लेना चाहते हैं तो आपको कम से कम पच्चीस हज़ार रुपये लगाने होंगे, और अगर आप जो है पुराना लैपटॉप से काम चलाना चाहते हैं तो आपको दस से पंद्रह हज़ार रुपये में एक अच्छी क्वालिटी का लैपटॉप मिल जाएगा, जो कि पुराना रहेगा लेकिन आपका जनसेवा केंद्र पर काम चल जाएगा। इन दोनों में से आपको कोई भी एक ले लेना है जनसेवा केंद्र चलाने के लिए। आप नया भी ले सकते हैं, पुराना भी ले सकते हैं, वो आपकी मर्जी है। लेकिन अगर आपके मन में ये कंफ्यूजन है कि आपको कंप्यूटर लेना चाहिए या फिर लैपटॉप लेना चाहिए, तो मेरा ये ओपिनियन रहेगा कि आपको एक कंप्यूटर लेना चाहिए जो कि लैपटॉप के मुकाबले में काफ़ी अच्छा रहता है, जल्दी ख़राब नहीं होता है। इसके बाद जो है हमें ज़रूरत पड़ेगी एक प्रिंटर की। प्रिंटर जो है आप एप्सन का, कैनन का या फिर एचपी का, इन तीनों में से कोई भी कंपनी का ले सकते हैं। प्रिंटर लेते वक्त आपको ये ध्यान देना है कि इको टैंक प्रिंटर खरीदना है, जिसमें इंक डाली जाती है, वो वाला प्रिंटर खरीदना है। और साथ में आपको इस चीज़ का भी ध्यान देना है कि ऑल इन वन प्रिंटर होना चाहिए, जिसमें जो है आप फोटोकॉपी भी कर पाएँ, कलर प्रिंट भी कर पाएँ और स्कैन भी कर पाएँ। ये जो आप स्क्रीन पर प्रिंटर देख रहे हैं, यही प्रिंटर जो है मैं पिछले तीन साल से इस्तेमाल करता हूँ। इस प्रिंटर का मॉडल नंबर है एप्सन एल इकतीस सोलह, जो कि मैं पिछले तीन साल से इस्तेमाल करता हूँ। जब मैंने इसे खरीदा था तो ये मुझे नौ हज़ार आठ सौ कुछ रुपये में मिला था, लेकिन अभी जो है इसका प्राइस थोड़ा सा बढ़ गया होगा। आप एक बार अमेज़न पे भी चेक कर लीजिएगा या फिर आप जो है अपने नज़दीकी लोकल मार्केट में भी पता कर सकते हैं। मैंने जो है एक प्रिंटर अमेज़न पे चेक किया तो वो जो है मुझे ग्यारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में मिल रहा था। तो आप जो है एक प्रिंटर पर दस से बारह हज़ार रुपये आपको खर्च करना होगा, इतना आपको ध्यान देना है। इसके बाद जो अगली चीज़ की हमें ज़रूरत पड़ने वाली है वो है लेमिनेशन मशीन, जो कि आपको हज़ार रुपये से लेकर के दो हज़ार के बीच में आराम से मिल जाएगी, ठीक है। मैं आपको दिखा देता हूँ, ये लेमिनेशन मशीन जो है मैं खुद इस्तेमाल करता हूँ, जो कि है एल एम क्लासिक। ये जो है आप देख सकते हो, ये अमेज़न पे जो है अट्ठारह सौ इकसठ रुपये में मिल रही है, लेकिन अगर आप लोकल मार्केट से खरीदते हैं तो थोड़ा और भी सस्ता मिल जाएगी। जब भी आप खरीदे तो आप एक बार लोकल मार्केट में ज़रूर चेक कर लें। और प्रिंटर तो मैंने आपको बता ही दिया है कि दस से बारह हज़ार रुपये में आपको एक अच्छा प्रिंटर मिल जाएगा। इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं कि अगर आप काउंटर बनवाना चाहते हैं नया तो कितना रुपये आपको खर्च करना होगा। देखिए, काउंटर बनवाने के लिए कम से कम आपको पाँच हज़ार रुपये का बजट बना करके चलना है एक काउंटर बनाने के लिए। लेकिन अगर आप जो है कहीं से पुराना काउंटर का जुगाड़ कर लेते हैं तो आपका दो से तीन हज़ार रुपये के बीच में जो है पुराना जो काउंटर है उसका जुगाड़ हो जाएगा, इतना आपको ध्यान देना, ठीक है। आप एक बार जो है किसी भी मार्केट में ज़रूर पता करें, बहुत सारे लोग जो है अपना पुराना काउंटर जो है बेचते हैं, तो आप वहां से भी जो है दो से तीन हज़ार के बीच में ही पुराना काउंटर जो है खरीद करके अपना काम चला सकते हैं। नया बनवाना चाहें तो बनवा सकते हैं, वो आपकी मर्जी है। अब हम लोग बात कर लेते हैं कि अगर आप जो है इन्वर्टर लगवाते हैं तो कितना रुपए का खर्च आने वाला है। तो देखिए, इन्वर्टर लगाने के लिए आपको सोलह से लेकर के अट्ठारह हज़ार रुपये तक का खर्च बैठने वाला है। और अगर आप जो है अभी अभी आप शुरुआत कर रहे हैं तो अगर आपका बजट नहीं है तो आप इन्वर्टर को अभी नहीं लेंगे, ठीक है। आपको जो है एक यूपीएस ले लेना है, जो कि आपको दो हज़ार रुपये से तीन हज़ार रुपये के बीच में मिल जाता है। मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए, अभी जो है ये यूपीएस जो है अमेज़न पे चौबीस सौ संतानवे रुपये का मिल रहा है। आप एक बार जो है ऑफलाइन भी पता करिएगा, आपको ये सस्ता भी मिल जाता है। अब यूपीएस क्या काम करता है कि जब भी आप कंप्यूटर पर काम करेंगे, अगर अचानक से बिजली चली जाती है तो यूपीएस में एक बड़ी सी बैटरी लगी होती है, जो कि आपके कंप्यूटर को पंद्रह से बीस मिनट तक ऑन करके रखती है। जितने समय में जो है आप अपने कंप्यूटर को बंद कर सकते हैं, और अगर यूपीएस रहेगा आपके पास तो आपका कंप्यूटर ख़राब होने का चांस बहुत कम हो जाता है। तो अगर आपके पास बजट है तो आपको एक इन्वर्टर ज़रूर ले लेना है, बिना इन्वर्टर का आपका काम नहीं चलने वाला है। लेकिन अगर आप अभी शुरुआत कर रहे हैं, आपका बजट नहीं है, तो आपको जो है एक यूपीएस ले लेना है, ठीक है। इस तरीके से छोटा सा रहेगा, उसे ले लेना है, इससे भी काम चल जाएगा। इसके बाद अब हम लोग बात कर लेते हैं उन छोटी छोटी चीज़ों की। जी हाँ दोस्तों, अब हम लोग बात कर लेते हैं पेपर की। देखिए जो भी आप पेपर खरीदेंगे ना प्रिंटर से प्रिंट करवाने के लिए, तो वो जो पेपर आता है ना वो 280 या 270 रुपए का मिल जाता है और एक बंडल में जो है 500 सीट्स होती हैं, यानी 500 पेपर होते हैं, ठीक है। इसी तरह से जो भी लेमिनेशन पेपर होता है, जो मार्कशीट लेमिनेशन करते हैं बड़े पेपर, वो आपको 300 से 400 के बीच में मिल जाता है वो बड़ा वाला पेपर। और जो पाउच होता है जिसमें हम लोग पैन कार्ड या फिर आधार कार्ड को लेमिनेट करते हैं, वो आपको सौ रुपये में मिल जाता है, ठीक है। सौ रुपये में सौ पीस इसमें भी रहेगा पाउच वाले में, और तीन सौ रुपये में सौ पीस जो है बड़ा वाला भी रहेगा। इसके बाद जो है जो हम लोग बैनर बनवाएंगे अपने दुकान का प्रचार करने के लिए, वो आपको तीन सौ रुपये तक बन जाएगा और ज़्यादा से ज़्यादा जो है पाँच सौ रुपये लगेगा, इससे ऊपर लगने वाला नहीं है। इसके अलावा आप चाहें तो मंत्रा का एक फिंगरप्रिंट डिवाइस भी ले सकते हैं। वैसे अगर आप शुरू कर रहे हैं तो इसकी अभी उतनी ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन अगर आपके पास बजट है तो आप इसे ले लीजिएगा। ये आपको अमेजोन पर इक्कीस सौ उनचास रुपये का मिल जाएगा और आप एक बार लोकल मार्केट में भी पता कर लीजिएगा। तो ये चीज़ें आपके पास ज़रूर होनी चाहिए, जो कि मैंने आपको एक एक करके बता दिया है कि कितना रुपया लगेगा और आपको कौन सा खरीदना चाहिए। इसके बाद अगर हम जो है इसका पूरा कैलकुलेशन करें कि अगर आप एक नया कंप्यूटर ले रहे हैं, साथ में एक नया प्रिंटर भी ले रहे हैं, साथ में एक लेमिनेशन मशीन भी ले रहे हैं, काउंटर बनवा रहे हैं, नया इन्वर्टर ले रहे हैं, पेपर और इसके बाद लेमिनेशन पेपर, इसके बाद बैनर वगैरह सब बनवा रहे हैं, तो आपको लगभग जो है साठ हज़ार रुपये यहाँ पर खर्च करना पड़ेगा, क्योंकि इसमें जो है हमने रूम का जो भाड़ा है वो नहीं जोड़ा है। मान लीजिए हज़ार दो हज़ार रुपये आप रूम भाड़ा भी देंगे तो साठ हज़ार रुपये में आपका बिल्कुल नया नया सब कुछ रहेगा, पूरा क्लियर हो जाएगा। अगर आप जो है काफ़ी सारी चीज़ों को पुराना ही खरीद लेते हैं, जैसे कि प्रिंटर आपको पुराना मिल गया या फिर कंप्यूटर आपको पुराना मिल गया, लेमिनेशन मशीन आपने खरीद ली, काउंटर आपको पुराना मिल गया, इन्वर्टर आपने नहीं खरीदा, यूपीएस से ही काम चला लिया, तो इस कंडीशन में आपका जो है 25 से तीस हज़ार रुपये में आपका काम चल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, 25 से तीस हज़ार रुपये में एक मोटा मोटी बजट के तौर पे मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर आप जो है काफ़ी सारी पुरानी चीज़ों से ही काम चला लेते हैं तो 25 से तीस हज़ार रुपये में आप एक जनसेवा केंद्र खोल सकते हैं। लेकिन अगर आप जो है एक नया सब कुछ सेटअप रखना चाहते हैं इन्वर्टर के साथ, तो आपको कम से कम साठ हज़ार रुपये तक का बजट बना करके चलना है, इतना आपको ध्यान देना है, ठीक है।
अब जो सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला सवाल ये है कि काम करने के लिए कोई आईडी भी लेनी होती है क्या? तो मैं आपको बता दूं, जी हाँ, अगर आप जो है जन सेवा केंद्र पर सभी तरह के काम करना चाहते हैं तो आपको आईडी लेना ज़रूरी है। लेकिन कुछ ऐसे काम हैं जो कि बिना आईडी के ही हो जाते हैं, जो कि आगे मैं आपको बताने वाला हूँ। लेकिन अगर आप जो है आईडी लेना चाहते हैं तो आप CSC center की आईडी ले सकते हैं या फिर जो है सहज जन सेवा केंद्र की आईडी ले सकते हैं। अगर आप जो है CSC की आईडी लेते हैं तो यहाँ पर आपके जो है पंद्रह सौ रुपये लगते हैं इस आईडी को लेने के लिए। लेकिन अगर आप जो है सहज जन सेवा केंद्र की आईडी लेते हैं तो आपको यहाँ पर नौ से दस हजार रुपये का खर्चा बैठ जाता है। तो आपको इतना आइडिया लग गया होगा कि कौन-कौन सी आईडी आप ले सकते हैं और कितना पैसा लगता है। अब इन आईडी को कैसे लेते हैं, कैसे रजिस्ट्रेशन करते हैं, अगर आप इसके बारे में जानना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट जरूर करिएगा। इसके बाद मैं आपको बता दूं कि कुछ ऐसे काम हैं या फिर कुछ ऐसी आईडी हैं जो कि आपको बिल्कुल फ्री में ही मिलती हैं और कहीं-कहीं पर आपको आईडी बनाने की ज़रूरत ही नहीं होती है। यहाँ पर मैंने कुछ ऐसे काम लिखे हैं जो कि बिना आईडी के ही हो जाते हैं, जैसे कि पैन कार्ड में कोई भी काम करना हो, बिजली का बिल जमा करना हो, वोटर कार्ड बनाना हो, खतौनी निकालनी हो, पेंशन का फॉर्म भरना हो, नौकरी कोई आई है उसका फॉर्म भरना हो, सरकारी योजना का फॉर्म भरना हो, छात्रवृत्ति भरना हो, पासपोर्ट ऑनलाइन करना हो, ड्राइविंग लाइसेंस ऑनलाइन करना हो। इसके अलावा और भी बहुत सारे काम हैं जो कि बिना आईडी के ही हो जाते हैं। और कौन-कौन से काम बिना आईडी के होते हैं वो मैंने पूरा डिटेल में जो है एक वीडियो में समझाया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन में या फिर नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, आप उसे देख सकते हैं। अब देखिए, जनसेवा केंद्र जब आप खोलेंगे तो एक नॉर्मल जनसेवा केंद्र होता है और एक स्टैंडर्ड जनसेवा केंद्र होता है। मेरे ख्याल से जब आप शुरुआत कर रहे हैं तो आप एक नॉर्मल जनसेवा केंद्र से ही शुरुआत करिएगा, आपको ज़्यादा स्टैंडर्ड बनने की ज़रूरत नहीं है। क्योंकि अगर आप जो है जनसेवा केंद्र पर ईमानदारी से काम करेंगे और जो कस्टमर आता है उसको पूरी संतुष्टि के साथ उसका काम करेंगे, सही सही काम करेंगे, तो आपका नॉर्मल जनसेवा केंद्र ही बहुत तेज चलेगा और आप यहाँ से अच्छा खासा पैसा कमा पाएंगे। देखिए, जनसेवा केंद्र खोलें या फिर किसी भी फील्ड में काम करें, सबसे जरूरी चीज होती है विश्वास। अगर आपने एक बार कस्टमर का विश्वास बना लिया कि आप अच्छे काम करते हैं तो आपका जनसेवा चलेगा नहीं, दौड़ेगा। भले ही आप नॉर्मल जनसेवा केंद्र खोलें लेकिन वो दौड़ेगा। लेकिन अगर आपने विश्वास नहीं बनाया और आप फ्रॉडबाजी कर रहे हैं, सही से काम नहीं कर रहे हैं, तो भले ही आप अपने जनसेवा केंद्र को पूरा स्टैंडर्ड बना लीजिए, वो चलने वाला नहीं है, क्योंकि लोगों का विश्वास आप तोड़ रहे हैं। तो अगर आप जो है जनसेवा केंद्र खोलने की तैयारी में हैं तो पूरी मजबूत तरीके से तैयारी बना लीजिएगा। जो जो चीज़ें मैंने आपको बताई है उन सभी चीज़ों को आप ध्यान में रखते हुए साथ में जो है एक विश्वास को भी ध्यान में रखिएगा। जो भी आप कस्टमर का काम करें एक सही पैसा लें, ज़्यादा पैसा न लें। और दूसरी बात, जो भी काम करें वो पूरा परफेक्ट करें। अगर काम नहीं हो रहा है तो कस्टमर को सही जवाब दें कि आपका काम नहीं हो पाया है। फ्रॉडबाजी से बिल्कुल भी कस्टमर को परेशान न करें, फ्रॉडबाजी से बिल्कुल बच के रहें, फ्रॉडबाजी आपको नहीं करनी है। एक और बात की अगर आप जो है जनसेवा केंद्र पर होने वाले सभी काम को जो है सीखना चाहते हैं तो आप डिजिटल GULAB GURU चैनल को ज़रूर जो है सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वो हमारा ही चैनल है जिस पर मैं आपको जो है जनसेवा केंद्र पर होने वाले सभी काम को जो है सिखाता रहता हूँ। फिलहाल इस वीडियो के अंदर मैंने जो भी जनसेवा केंद्र की जानकारियाँ बताई हैं, इन जानकारियों के अलावा अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप हमें नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, हमारे द्वारा दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी है तो ये वीडियो आप लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।